prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
महाराष्ट्र में कोरोना के आंकड़े 1.5 लाख हुए पार, सरकार ने प्रतिबंध लगाई, नई गाइडलाइन जारी की है। मैं Firoj hashmi, आप देख रहे prahar times. कोरोना के तीसरी लहर से एक बार फिर लोग कसमकस में हैं। कहा जा रहा है सुनामी आ गई है। सरकार बेकाबू होते कोरोना के आंकड़ों को देखते हुए गाइडलाइन जारी की है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा कि मैं दोहराता हूं कि हम अनावश्यक भीड़ कम करना चाहते हैं, लेकिन कोई तालाबंदी नहीं करना चाहते हैं। कोई भी प्रतिबंध तब तक प्रभावी नहीं होगी जब तक कि हम सभी कोविड प्रोटोकॉल का पालन नहीं करते। हम आपको बताते हैं नए प्रतिबंध क्या और किन किन चीज़ों पर लगाए गए हैं। नए प्रतिबंधों के अनुसार रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू रहेगा। 5 से अधिक लोग इकट्ठा नहीं हो सकते। स्कूल, कॉलेज और क्लासेस को पूरी तरह से यानी 15 फरवरी तक बंद कर दिया गया है। आवश्यक कार्यों के अलावा रात 11 बजे से सुबह 5 बजे तक घर से बाहर न निकले। सरकारी ऑफिस में विभाग प्रमुख की अनुमति के बिना किसी विजिटर को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। दफ्तरों में 50% कर्मचारी काम करेंगे। सिर्फ जरूरी काम के लिए ही घर से बाहर निकले, जबकि swimming pool, gym, picnic spot बंद रहेंगे। और विवाह समारोह, सामाजिक और राजनीतिक कार्यक्रमों में 50% यानी 50% लोग शामिल हो सकेंगे। अंतिम संस्कार में केवल 20 लोग शामिल हो सकेंगे। साथ ही निजी कार्यालय, hair cutting centre, theatre, restaurant, shopping mall, market complex 50% यानी 50% यहाँ भी क्षमता के साथ खुले रहेंगे। और प्रतियोगी परीक्षाएं जो पूर्व निर्धारित थी उन्हें कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए आयोजित किया जाएगा। जिन्होंने 2 डोज लिया है उन लोगों को पब्लिक स्पोर्ट के माध्यम से यात्रा करने की अनुमति दी जाएगी। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे prahar times.